तो चलिए दोस्तों, आज मैं कक्षा दसवीं के जो बोर्ड एग्जाम होते हैं उसमें प्रायः जो हर साल प्रश्न पूछा जाता है वो भी त्रिकोणमिति का, और निश्चित रूप से बच्चे जो है त्रिकोणमिति के प्रश्न को गलत बनाकर आ जाते हैं। निश्चित रूप से अगर आप हमारे चैनल में जुड़े हैं ना तो आपको बहुत ही फायदा होने वाला है, क्योंकि कक्षा दसवीं के जो गणित होते हैं उसको मैंने चैप्टर वाइज पढ़ाए हैं। तो आप क्या करिएगा, यहाँ पर प्लेलिस्ट आपको मिलेगा कक्षा दसवीं का, उस प्लेलिस्ट में आप जाएंगे ना तो आपको पूरा गणित मिल जाएगा। और आपको कक्षा दसवीं के कौन से टॉपिक पर वीडियो चाहिए मुझे कमेंट करके जरूर बता दीजिएगा, ताकि परीक्षा तो नज़दीक आ ही रहा है, हम पूरा परीक्षा का तैयारी भी कर लें। और इस प्रकार के जो प्रश्न दिख रहा है, जो दिखने में कठिन लगता है लेकिन बहुत ही सरल होता है, तो इस प्रकार के प्रश्नों का हल करने का सही तरीका क्या है तो उसको आज मैं बताने वाला हूं। और निश्चित रूप से ये बोर्ड एग्जाम का सबसे मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन है जो त्रिकोणमिति के अंतर्गत आता है और इसको हर साल पूछा जाता है, तो इसलिए याद रखिएगा ये बहुत ही मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन है। और आज मैं केवल दो ही प्रश्न करूंगा और आप लोग मुझे कमेंट करते हैं और जिस चैप्टर, चैप्टर के बारे में कमेंट करेंगे ना तो उस चैप्टर से मैं बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्नों को वीडियो के रूप में आपको जरूर बना कर दूंगा। तो इसके लिए आपको कमेंट करना होगा और चैनल में नए हैं ना तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस भी कर दीजिएगा। देखिए इस प्रकार के प्रश्न है तो इसमें क्या करना होता है, लेफ्ट हैंड साइड लेकर के राइट हैंड साइड को प्रूफ करना होता है। तो कई बच्चे इसमें इस प्रकार कंफ्यूज हो जाते हैं कि सर हम लेफ्ट हैंड साइड लें या फिर राइट हैंड साइड लें। तो देखिए अगर इस पक्ष को लेकर के हम ये हल करना चाहेंगे ना तो हमें कठिन लगेगा, तो हमें क्या करना है, ये वाला पक्ष ले लेना है जिसमें बड़ी बड़ी संख्या दिख रहा है, बहुत सारे पद इसमें दिखाई दे रहा है, इनको हम लेंगे और इतना लाएंगे। तो देखिए इसको हल कैसे करेंगे, तो सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले जब भी आप सॉल्व करते हैं ना तो आपको सबसे पहले तो एक लाइन इसको खुद लिख लेना है, ठीक है। उसके बाद दूसरा लाइन में आप क्या करिएगा, यहाँ पर लिखिए जिस पक्ष से लेके आप हल कर रहे हैं। जैसे मैं लेफ्ट हैंड साइड लेके हल कर रहा हूं तो यहां पर मैं लिखूंगा लेफ्ट हैंड साइड से, और जो राइट हैंड साइड में दिख रहा है इतना हमें उत्तर लाना है, तो इसको आपको कुछ नहीं करना है, बस लेफ्ट हैंड साइड लेके हल करते जाएंगे, ठीक है। अब हमें यहां पर जो दिया हुआ है उसको एक बार पुनः लिख लेना है। अब देखिए जब भी आप गणित बनाते हैं ना तो ब्रैकेट का प्रयोग जरूर करिएगा, क्योंकि कहा जाता है कि गणित में यदि आपने ब्रैकेट का प्रयोग करना सीख लिया तो आपसे गणित में बिल्कुल भी गलती नहीं होगा। तो यहाँ पर देखिए वन प्लस कॉस थीटा था तो ये मैंने लिख लिया। उसके बाद देखिए बटे में, देखिए यहाँ पर बटे में लिखा हुआ है, है ना, यहाँ पर भी हम कोष्टक का प्रयोग करेंगे जिससे हमारा प्रश्न जो है गलत नहीं होगा। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर वन माइनस कॉस थीटा, ठीक है, और यहाँ पर देखिए माइनस का चिन्ह है, चलो अब हम यहाँ पर माइनस का चिन्ह लगा देते हैं और यहाँ पर ब्रैकेट लगा देते हैं, ठीक है। यहाँ पर भी ब्रैकेट लगा देंगे वन माइनस कॉस थीटा, यहाँ पर कॉस थीटा लिखेंगे, ठीक है, और ब्रैकेट लगा देंगे, बटे में लिखेंगे वन प्लस cos theta. तो याद रखिए गणित को सिस्टमेटिक ढंग से हल करने का एक तरीका होता है। सबसे पहले जो प्रश्न दिया है उसको हल करिए, उसके बाद left hand left hand side से हम हल कर रहे हैं तो ये लिखेंगे। उसके बाद इनमें क्या करें, तो देखिए आपको क्या करना होगा, नीचे में जो संख्या दिख रहा है उसको तो गुणा कर दीजिएगा, क्योंकि आपको एक्चुअल में एलसीएम लेना होता है। तो इस प्रकार के जो संख्या होते हैं, इस प्रकार जो त्रिकोणमिति गणित होते हैं उसमें हम क्या करते हैं, नीचे संख्या का गुणा कर देते हैं। अब गुणा करेंगे तो यहाँ पर क्या लिखेंगे, वन माइनस कॉस थीटा ही लिखेंगे। यहाँ पर तो हम वन माइनस कॉस थीटा ही लिखेंगे, यहाँ पर लिखेंगे वन प्लस कॉस थीटा। देखिए अब हमने क्या कर दिया, समझो इन दोनों का गुना कर दिया। और जैसे हम लोग लघुत्तम समापवर्तक लेकर हल करते हैं तो आप क्या करते हैं, तिर्यक गुना करते हैं। वैसे आपको क्या करना है, इनको इनके साथ गुना करना है। अब ध्यान से अगर आप देखते हैं ना तो यहाँ पर देखिए ये वन प्लस कॉस थीटा है और ये भी वन प्लस कॉस थीटा है। देखो दोनों बिल्कुल सेम है, अर्थात वन प्लस कॉस थीटा, यहाँ पर वन प्लस कॉस थीटा हो गया, और ये भी क्या है, वन प्लस कॉस थीटा है, मतलब ये दोनों कितने बार आ गया, दो बार आ गया, मतलब इसका मैं वर्ग कर देता हूं। यहां पर माइनस है, उसी प्रकार यहां पर देखिए वन माइनस कॉस थीटा है, तो यहां पर भी वन माइनस कॉस थीटा ही है। तो यहां पर हम क्या करेंगे, वन माइनस कॉस थीटा को ध्यान दीजिएगा, हम क्या करेंगे, दो बार लिख देंगे, मतलब वर्ग कर देंगे। अब देखिए नीचे को तो हम सीधा मल्टीप्लाई कर देंगे और ऊपर को हम क्या करेंगे, इसका अलग से वर्ग निकाल लेंगे और इसका अलग से वर्ग निकालेंगे। ऐसा करने से, और देखिए यहां पर देखिए एक सूत्र लग रहा है, वो सूत्र को मैं आपको बता देता हूं। जब भी आप गणित बनाएं तो कहीं पर जो भी सूत्र का प्रयोग हो रहा है उस सूत्र को आपको यहाँ पर लिख जरूर देना चाहिए, है ना। यहाँ पर ब्रैकेट में आपको क्या करना चाहिए, जिस सूत्र का प्रयोग कर रहे हैं, तो यहाँ पर देखिए हम कौन सा सूत्र का प्रयोग करेंगे, एक बार माइनस है और एक बार प्लस है। क्यों? क्योंकि दोनों क्या है, बिल्कुल सेम है। देखिए वन माइनस कॉस थीटा है और वन प्लस कॉस थीटा है, तो यहाँ पर कौन सा सूत्र का प्रयोग करते हैं, A square minus B square, इसको हमेशा याद रखिएगा, ठीक है। A square minus B square सूत्र का प्रयोग यहाँ पर करेंगे। और यहाँ पर देखिए होल स्क्वायर है और एक बार प्लस और एक बार माइनस वाला है, तो इसके दो सूत्र हैं, एक तो प्लस वाला होता है वन प्लस बी का होल स्क्वायर, इसका मान क्या होता है, ए का square plus two A B और प्लस यहाँ पर क्या हो जाएगा, बी का स्क्वायर। उसी प्रकार अगर ये माइनस में हो जाए तो माइनस में हो जाए तो क्या करते हैं, ए का स्क्वायर और यहाँ पर माइनस करते हैं टू ए बी और यहाँ पर प्लस बी का स्क्वायर। तो अर्थात ये जो हम तीन सूत्र का प्रयोग करने करने वाले हैं उसको हमने यहाँ पर लिख दिया है। अब हम क्या करेंगे, इसको थोड़ा से ऊपर करेंगे, ठीक है। अब ये तो हमें समझ आ गया कि हमें उत्तर में इतना लाना है, ठीक है। इसको अब हम थोड़ा ऊपर ले आते हैं, यहाँ पर ला लेते हैं, ठीक है। आप देखते जाइएगा, चाहे तो आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। यहाँ पर देखिए अब इसको हम क्या करेंगे, नेक्स्ट स्टेप में हमें करना होगा, यहाँ पर देखिए इनको हम इस रूप में तोड़ेंगे तो हम तोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, वन प्लस cos square theta, ठीक है। चूंकि प्लस वाला है तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, टू कॉस थीटा, क्योंकि टू कॉस थीटा में टू ए बी लिखना है तो यहाँ पर क्या करेंगे, टू कॉस थीटा, ठीक है। तो टू कॉस थीटा हो गया और वन, तो वन को लिखने की आवश्यकता नहीं है। अब यहाँ पर देखिए माइनस है तो माइनस लगा दिए। अब इसका वर्ग अगर करेंगे तो ये कितना हो जाएगा, पहले यहाँ पर आपको क्या करना होगा, कोष्टक का प्रयोग करना होगा क्योंकि ये माइनस में हो रहा है। तो ये वन का स्क्वायर करेंगे तो वन ही होगा, जैसे यहाँ पर हमने वन का स्क्वायर लिखने की आवश्यकता नहीं था, उसी प्रकार यहाँ पर। उसके बाद यहाँ पर देखिए अगर आप इस वाले पद को लिखेंगे तो पहले लिखेंगे और इस वाले पद को लिखेंगे तो आपको प्लस में लिखना होगा। तो चलिए मैं इस वाले पद को लिखता हूँ, इसमें माइनस वाला को देखिए तो आप क्या लिखेंगे, टू ए बी और ए की जगह तो एक है, बी की जगह कॉस थीटा है, तो यहाँ पर हो जाएगा कॉस थीटा और यहाँ पर प्लस हो जाएगा और यहाँ पर हो जाएगा कॉस स्क्वायर थीटा। ये देखिए ऐसा लिखेंगे और नीचे को क्या करेंगे, मैंने आपको बताया था एक, देखिए ऊपर वाला पहले सूत्र का प्रयोग, ए का स्क्वायर मतलब एक का स्क्वायर और बी का स्क्वायर मतलब कॉस स्क्वायर थीटा। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने दोनों ऊपर और नीचे दोनों जगह सूत्र का प्रयोग कर लिया है। अब इसमें सिंपल सा हम कोष्टक को हटाएंगे। अब याद रखिएगा जब आप कोष्टक हटाएंगे ना तो आपको देखिए बाहर में ऋण दिख रहा है, इस चिन्ह का गुणा हम अंदर में पूरा करेंगे। तो इससे हमें क्या मिलेगा, one plus cos square theta plus यहाँ पर हो जाएगा two cos theta minus one minus minus के यहाँ पर प्लस हो जाएगा, ये हो जाएगा टू कॉस थीटा और देखिए माइनस है और ये प्लस है तो यहाँ पर क्या हो जाएगा माइनस और ये हो जाएगा कॉस स्क्वायर थीटा। ध्यान दीजिएगा मैं बहुत ही सरल तरीके से हल करके बता रहा हूँ। अब इसमें वन का स्क्वायर है तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, one minus cos square theta, ये कॉस स्क्वायर थीटा है। अब इसका भी सूत्र होता है। अब यहाँ पर देखिए जो सेम आ रहा होगा जिसका चिन्ह क्या हो विपरीत हो, यहाँ पर ऋण एक है और प्लस एक है, ये क्या हो जाएगा आपस में कट जाएगा। मैं इसको थोड़ा कलर बदल देता हूँ, एक, अरे यार ये क्या हो रहा है, ये देखो हम कलर बदल लेते हैं, थोड़ा सा चेंज कर देते हैं। अब ये कट जाएगा इसके साथ और टू कॉस थीटा और यहाँ पर टू कॉस थीटा दोनों क्या है प्लस है तो ये जुड़ जाएगा, लेकिन ये माइनस कॉस स्क्वायर थीटा और ये प्लस कॉस स्क्वायर थीटा ये क्या हो जाएगा कट जाएगा। तो आपके पास यहाँ पर केवल क्या बचा है, ध्यान दीजिएगा ये सब कट गया है, केवल यहाँ पर टू कॉस थीटा और यहाँ पर भी टू कॉस थीटा, चूंकि दोनों बिल्कुल सेम हैं तो इसलिए हम इसको क्या कर देंगे जोड़ देंगे। और यहाँ पर कौन सा सूत्र का प्रयोग करेंगे मैं वो भी बताने वाला हूँ। यहाँ पर देखिए टू कॉस थीटा और टू कॉस थीटा दोनों सेम है, इसलिए ये हो जाएगा फोर कॉस थीटा, ठीक है, फोर कॉस थीटा हो गया। और बटे यहाँ पर क्या हो जाएगा one minus cos square theta है, तो हम जानते हैं कि मेन जो सूत्र होता है sine square theta plus cos square theta, ये प्रमेय है, इस रूप में हम जानते हैं, चूंकि हम इतना तो जरूर जानते हैं। तो यहाँ से हमें क्या रूप निकालना है, इस रूप में निकालना है। तो भाई अगर इस रूप में निकालना चाहेंगे तो हम क्या करेंगे, साइन स्क्वायर थीटा बराबर क्या हो जाएगा one minus cos square थीटा, ये समझ आ गया होगा निश्चित रूप से। तो यहाँ पर देखिए इसके बराबर हमें क्या लिख देना है, साइन स्क्वायर थीटा। तो ये देख सकते हैं यहाँ पर, तो नीचे में क्या आ जाएगा, साइन स्क्वायर थीटा, ये तो समझ आ गया होगा। अब इसको फिर हम नेक्स्ट लाइन हल करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, इसको हम तोड़ सकते हैं, ठीक है, दो बार में तोड़ेंगे तो यहाँ पर हम लिखेंगे फोर और यहाँ पर देखिए कॉस थीटा लिखा हुआ है, कॉस थीटा और बटे में साइन दो बार है, साइन स्क्वायर है, तो यहाँ पर लिखेंगे साइन थीटा, इंटू लगा देंगे। अब साइन एक बार और बचा है तो बटे कर देंगे, एक बटे साइन थीटा। अब आपको पता है कि यहाँ पर देखिए आपको एक चीज मिल गया होगा, इसके बराबर क्या होता है, त्रिकोणमिति हम जानते हैं कि ये जो दिख रहा है वो कॉट है ना, सॉरी कॉस थीटा बटे साइन थीटा बराबर कितना लिखते हैं हम लोग, कॉट थीटा, अर्थात इसके बराबर हम कॉट थीटा लिखेंगे, मतलब हमारा उत्तर कितना आएगा यहाँ पर फोर आएगा, और इसके बराबर हम लिख सकते हैं कॉट थीटा। और एक बटे साइन थीटा बराबर कितना होता है जी, हम जानते हैं कि एक बटे साइन थीटा बराबर होता है कॉसेक थीटा, मतलब एक बटे साइन थीटा, तो इसके बराबर हमें लिखना है कॉसेक थीटा, तो यहाँ पर आ जाएगा कॉसेक थीटा, ठीक है, ये हो जाएगा कॉसेक कॉसेक थीटा। अब इसको आप जमा के लिख सकते हैं, जो सामने दिया होगा सामने, बाद में दिया है बाद में। अब ये देखिए फोर और यहाँ पर आ जाएगा cosec theta into cot theta. याद रखिए ये आगे पीछे रहेगा, उससे कोई मतलब नहीं होता है, आपका जो आंसर है ये आ गया है। याद रखिए जब इस प्रकार के प्रश्नों को जब आप बनाएं तो आपको लास्ट में एक चीज लिखना होता है, आपने क्या किया था, आपने लेफ्ट हैंड साइड से हल किया था और आपने उत्तर लाया वो कितना आ गया, राइट हैंड साइड के बराबर आ गया, और लास्ट में आपको लिखना पड़ेगा इति सिद्धम, हैंस प्रूव्ड। तो निश्चित रूप से यहाँ पर देखिए हमने जो उत्तर लाया है वो बिल्कुल परफेक्ट आ गया है। मैं शुरुआत में दिखा देता हूँ, ये जो उत्तर है हमारा शुरुआत में जो संख्या लिया था हमने वही बिल्कुल है। ये देखिए यहाँ पर आ गया है हमारा उत्तर, ये आगे पीछे होता है उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। आपका जो आंसर है वो क्या होना चाहिए, बिल्कुल परफेक्ट होना चाहिए। तो ये तो हो गया पहला प्रश्न, और मैंने आपको कहा था कि मैं दो प्रश्न आपको बताने वाला हूं। तो ये वाला प्रश्न ना बोर्ड एग्जाम में हर साल पूछा जाता है, तो इसको आपको हमेशा याद रखना है। अब देखिए इसको बनाने के लिए आपको क्या करना है, बस सिंपल सा काम करना है। इस प्रकार के प्रश्न जब भी आए तो इसमें लेफ्ट हैंड और राइट हैंड साइड में आपको बिल्कुल भी ज़्यादा घबराने की आवश्यकता नहीं है। आपको क्या करना है, सबसे पहले तो जो स्टेप दिया होता है उस स्टेप को एक लाइन लिख लीजिए, आपका एक लाइन ऐसे बन जाएगा। उसके बाद आप लिख लीजिएगा लेफ्ट हैंड साइड से, आपको लेफ्ट हैंड साइड से हल करना है, मतलब जो रूट वाला साइड होगा, अंडर रूट वाला साइड होगा, उस पक्ष से हल करना प्रारंभ करेंगे। तो निश्चित रूप से अगर आप इस प्रकार हल करेंगे तो ये अपने आप आता है। निश्चित रूप से आप त्रिकोणमिति को अच्छे से समझते हैं तो आपको पता होना चाहिए कि इस प्रकार के प्रश्न सबसे सरल प्रश्नों में गिनती होती है। क्यों? क्योंकि इसमें आपको उत्तर दिया हुआ है, मतलब यही लाना है, आपको पता है। और प्रश्न को पकड़ लीजिएगा, मतलब पानी की धार की जैसा है, अगर यहाँ पर ढलान बना हुआ है, बस पानी को आप यहाँ पर डालिए, वो अपने आप रास्ता बनाता हुआ चला जाता है। वैसा ही त्रिकोणमिति का गणित होता है। आपने अगर सही दिशा पकड़ लिया, जैसे हमने लेफ्ट हैंड साइड लिया, तो यहाँ पर अगर हमने लेफ्ट हैंड साइड वाला दिशा को ले लिया one minus कॉस थीटा और यहाँ पर लिखा है वन प्लस कॉस थीटा। यदि हमने यहाँ पर क्या किया, सही चुनाव कर लिया गणित को हल करने का, तो हमारा गणित बिल्कुल परफेक्ट बनेगा। तो इस प्रकार के प्रश्नों में याद रखिए हमेशा परिमेयकरण जो करते हैं वो हमेशा हर का करते हैं। तो हर में जो भी संख्या है उसको आपको क्या कर लेना है, सबसे पहले तो इस प्रकार कोष्टक का प्रयोग करना आपको सीख लेना चाहिए। उसके बाद यहाँ पर जो भी दिया हो नीचे में उसको चिन्ह को पलटना है और उसी को अंश में भी और हर में भी। तो वन माइनस कॉस थीटा लिखेंगे, ठीक है, बटे, और यहाँ पर क्या करेंगे वन माइनस कॉस थीटा। मतलब हर का परिमेयकरण का मतलब क्या होता है, हर में जो भी दिया होता है, है ना, जो भी बहुपद दिया होता है उसके चिन्ह को पलट करके अंश और हर दोनों में गुणा करते हैं, इसे ही क्या कहा जाता है, हर का परिमेयकरण। और यहाँ पर आपको लिख लेना है हर का परिमेयकरण करने पर, इतना आपको जरूर लिखना है। फिर ये हम लाने वाले हैं। अब क्या करेंगे, ये फिर वही प्रक्रिया आ गया। इससे पहले मैंने जो बताया था कि इसमें देखिए वन माइनस कॉस थीटा और वन माइनस कॉस थीटा दोनों बिल्कुल सेम है, अर्थात वन माइनस कॉस थीटा और वन माइनस कॉस थीटा दोनों सेम है, अर्थात इसका हम क्या कर देंगे, स्क्वायर कर देंगे। नीचे में आएंगे, यहाँ पर एक बार प्लस है और एक बार माइनस है, और एक बार प्लस और एक बार माइनस का सूत्र मैंने अभी आपको बताया है कि अगर एक बार माइनस है और एक बार प्लस है, है ना, कोई भी हो, कोई भी पहले हो, उससे मतलब नहीं होता है, तो आपको A square minus B square का सूत्र लगा लेना चाहिए। तो ये सूत्र आप जानते हैं, ठीक है, तो इसी सूत्र का प्रयोग आपको क्या करना है, कर लेना है। अब देखिए इसको अगर मैं बनाना चाहूँ तो नीचे में क्या लिखूंगा, यहाँ पर देखिए एक बार माइनस है और एक बार प्लस, मतलब एक बार ए का स्क्वायर लिखूंगा, एक का स्क्वायर लिखूंगा और माइनस यहाँ पर क्या लिखूंगा, कॉस स्क्वायर थीटा। तो यहाँ पर देखिए हम जानते हैं कि एक का स्क्वायर मतलब तो एक ही होता है। अब इसको मैं थोड़ा सा ऊपर कर देता हूँ, ठीक है, थोड़ा सा हम ऊपर कर देते हैं, थोड़ा इतना ऊपर कर देते हैं ताकि समझ आ जाए। अब देखिए इसको हम बनाएंगे तो यहाँ पर एक चीज हम, हमें क्या करना है, वर्गमूल, है ना, वर्गमूल लगाना था, ये हमने वर्गमूल लगा दिया। अब देखिए इसको आपको हल करना है तो आपको ये तो पता है कि यहाँ पर एक सूत्र मैंने आपको बताया था, sine square theta plus cos square theta बराबर कितना होता है, एक। ये मेन सूत्र है, है ना, सर्वसमिका में, जिसमें आपको इसका मान निकालना है। तो आप क्या करेंगे, साइन स्क्वायर थीटा बराबर कितना होता है, one minus cos square theta, ठीक है। ये देखिए तो इसके बराबर यहाँ पर दिया हुआ है। अब ये जो वर्ग दिया है इसका मतलब तो एक ही है, तो यहाँ पर आप क्या करेंगे, इसको इस रूप में लिख सकते हैं। देखिए कि मैं आपको बहुत सरल तरीके से बता रहा हूं। तो वन माइनस कॉस थीटा कोष्टक लगाएंगे और इसका वर्ग करेंगे बटे इसका मान कितना हो जाएगा, साइन स्क्वायर थीटा। अब देखिए यहाँ पर अगर अंश और हर में अलग अलग वर्ग है, उसको हम वन माइनस कॉस थीटा, ध्यान दीजिएगा एक बार में लिखेंगे और यहाँ पर लिखेंगे साइन थीटा, चूंकि इसका अलग से वर्ग है और नीचे का वर्ग अलग से है, तो दोनों को मैं एक ही कोष्टक में लिख देता हूं इस प्रकार देखिए, और पूरे का वर्ग लगा दिए। और यहाँ पर आपको वर्गमूल लगाना था, है ना, वर्गमूल लगाना है, देखिए वर्गमूल मैंने लगा दिया। अब देखिए ये जो वर्ग है इसका है, है ना, यहाँ पर बाहर हो गया थोड़ा, इसको मैं अंदर कर देता हूँ, ठीक है।
ये देखिए यहाँ पर ये इसका वर्ग है। अब इसको हम क्या करेंगे, कटा सकते हैं, ये वर्गमूल और ये वर्ग क्या हो जाएगा, कट जाएगा। तो आपके पास केवल और केवल क्या बचा, यहाँ पर बचा है वन माइनस कॉस थीटा बटे साइन थीटा। अब इसको आप अलग अलग दो पदों में लिख सकते हैं, दो बार लिख सकते हैं, मतलब अलग अलग है ना, क्योंकि यहाँ पर प्लस का चिन्ह दिया हुआ है। तो यहाँ पर आप क्या करेंगे, इसको दो भागों में लिख लेंगे, वन है ना, मतलब एक बटे साइन थीटा लिखेंगे, ये हो जाएगा एक बटे साइन थीटा और माइनस यहाँ पर क्या लिखेंगे, कॉस थीटा बटे साइन थीटा। अब यहाँ पर भी आप देख सकते हैं ये एक बटे साइन थीटा बराबर कितना होता है, ये सूत्र है त्रिकोणमिति का, इसके बराबर होता है कॉसेक थीटा, ठीक है। तो यहाँ पर हमने लिख लिया कॉसेक थीटा और माइनस इसके बराबर अभी मैंने जस्ट फिर बताया है कॉस थीटा बटे होता है साइन थीटा। तो इनके बराबर हम क्या लिख देंगे, सॉरी कॉस थीटा बटे साइन थीटा बराबर होता है कॉट थीटा। तो यहाँ पर हम लिख देंगे कॉट थीटा। और दोस्तों ये जो प्रश्न है आपका उत्तर आ गया है, तो हमने लिया कहाँ से था, लेफ्ट हैंड लिया था, लेफ्ट हैंड साइड से लिया था और हमारा उत्तर जो आ गया है राइट हैंड साइड। तो लास्ट में इतना लिखना जरूरी होता है, लेफ्ट हैंड साइड से हमने राइट हैंड साइड को क्या कर दिया है, प्रूफ कर दिया है। तो आपको लास्ट में हैंड्स प्रूफ लिखना है, इति सिद्धम लिखना है। तो इस प्रकार आप क्या कर सकते हैं, गणित को बहुत ही सरल तरीके से बना सकते हैं। यहाँ पर देखिए हमने जो उत्तर लाया है बिल्कुल आपको यहाँ पर मिल जाएगा, जहां से हमने गणित को शुरुआत किया था। देखिए cosec theta minus cot theta, और यही हमने उत्तर में यहाँ पर लाया हुआ है, ये आप देख सकते हैं। तो निश्चित रूप से त्रिकोणमिति बहुत ही सरल होता है। यदि आप मुझे कमेंट करते हैं ना तो इस प्रकार के गणित को मैं आपको और भी बहुत ही सरल तरीके से बनाकर बता सकता हूं। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं एक और बेहतरीन वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।